India Mark 2 Borwell Hand Pump के अंदर, Turaltech Disinfecting Reactor को फिट करने के लिए सूचना. अगर आप India Mark 2 Borwell Hand Pump के जानने वाले फिटर हैं, तो आप इस Turaltech Reactor Device की फिटिंग कर सकते हैं. शुरुआत में, Pump Hand Cover और Bolts को खोल दें, और ध्यान से उन्हें साइड में रख दें. Pump Handle को नीचे करें, Chain Supporting Support को Chain Assembly के नीचे लगाएं, Pump Handle को Top स्थिती में उठाएं, Nailock Nut को धीला करें, Nailock Nut, Anchor Bolt को निकालें और Chain को हैंडल से बाहर खींचें, इसके लिए आप 17 और 19 नंबर का Spanner इस्तमाल कर सकते हैं. Head और Water Tank को Connect करने वाले बोल्स और नक्स को धीला करें और निकालें. Head Assembly को उठाएं और अलग करें और उन्हें साइड में रख दें. Chain, Bottom Flange में मौजूद सुराख से होकर गुजरेगी. Flange को 90 डिगरी घुमाएं. बीज के Flange को पकड़ते हुए, Connecting Rod को उठाएं और Connecting Rod Device डालें. Clamp या Pump Rod Vice डाल कर ये सुनिश्चित करें कि Inner Rod कुएं के अंदर ना गिरें. Rod Vice को पानी के टैंक के Top Flange पर रखें और उसे कस दें. बीज के Flange को Rod Vice पर टिके रहने दें. चेन सपोर्ट को हटाएं और Top Rod से Chain Assembly को ढीला करके निकाल दें. चेक Nut को बाहर निकालें और बीज के Flange को सावधानी से हटा दें. Rod Lifter को जोडें, उसे मजबूती से थामें, Vice को खोलें और उसे निकाल दें. Pump Rod Assembly धीरे से नीचे करें, ताकि वो चेक Valve के ऊपर बैठ जाएं. Rod Lifter के Screw को खोल दें. Pump Rod Vice या Clamp का इस्तिमाल करके ये सुनिश्चित करें, कि Water Outlet Pipe का Central Rod बोर्वेल के अंदर ना गिरें. अब O-ring को Hand Pump Water Tank के अंदर रखें, और देखें कि वो अच्छी तरह फिट हो गया हो. सुनिश्चित करें कि O-ring कहीं से तूटी हुई ना हो. Taral Tech Reactor को O-ring के ऊपर इस तरह रखें, कि वो अच्छी तरह फिट हो जाए. और Device तथा Body के बीच कोई Leakage ना रहे. Central Rod को अपनी जगह Clamp से थामे रखें, यदि साइट से देखें, तो Reactor का सबसे उपरी हिस्सा Hand Pump के कवर के नीचे होना चाहिए. Rubber के टुकडे को उपर रखें. Riser pipe और Reactor के बीच कोई पानी का Leakage नहीं रहना चाहिए. पूरा पानी डिवास में से बहना चाहिए और कोई भी Short Circuit ना होने पाए. उपरी भाग से भी कोई Leakage नहीं होना चाहिए. अब Borwell Hand Pump को वापस Assemble करने के लिए सारे स्टेप्स को Reverse में दोहराए और कम से कम 40 Strokes प्रती मिनिट Pumping होना चाहिए. अब पानी इस्तिमाल के लिए तयार है और प्रदूशित जिवानों से पहले से ज्यादा सुरक्षित है. कृपिया जान लें कि रियाक्टर दो तरह के होते हैं. पहला जो राइजर पाइप के बाहर से फिट होता है, इसके लिए हमें O-ring की जरूरत पढ़ती है. और दूसरा, जिसमें रियाक्टर को राइजर पाइप के अंदर से स्कुरू करने की स्थिती में, हमें O-ring की जरूरत नहीं पढ़ती. तरल्टेक सिलूशन्स प्राइवेट लिमिटेड वेबसाइट www.taraltek.com फोन 810-811-2121 इमेल mail at taraltek.com Taraltek Saving Energy Saving Lives Saving Energy Saving Energy Saving Energy